नमस्कार, मैं रवीश कुमार। अमेरिका में राष्ट्रपति चुनाव के डिबेट में कौन जीता और कौन सबसे अधिक झूठ बोलकर आया है, इसे लेकर अमेरिकी मीडिया में जंग छिड़ गई है। बड़ी बात है कि राष्ट्रपति के उम्मीदवार donald trump और कमला हैरिस की डिबेट खत्म नहीं हुई कि दोनों के भाषणों को लेकर फैक्ट की चेकिंग की जाने लगी कि दोनों में से कौन महाझूठा है, झूठों का सरदार है। ट्रंप ने ज्यादा झूठ बोला या हैरिस ने? केवल झूठ ही नहीं बल्कि भ्रामक जवाबों की भी जांच होने लगी, जिसे अंग्रेजी में मिसलीडिंग कहते हैं। कई बार नेता झूठ बोलने के अलावा अपने जवाब घुमा देते हैं, आधी अधूरी बातें कहकर निकल जाते हैं। फैक्ट चेकिंग से एक और चीज जानने का हमें मौका मिलता है कि इसका इतिहास क्या है, फैक्ट चेकिंग कहां से शुरू होती है, इसका भी रिकॉर्डेड दस्तावेज झट से इंटरनेट पर मिल गया। बॉस्टन यूनिवर्सिटी की लाइब्रेरी की वेबसाइट से। इसकी वेबसाइट पर दुनिया भर के प्रमुख फैक्ट चेकर के नाम दिए गए हैं और उनकी प्रोफाइल भी मौजूद है। इनमें सीएनएन के डैनियल डेल भी हैं, जिन्होंने 10 सितंबर के डिबेट में ट्रंप के 30 से अधिक और हैरिस का एक झूठ और भ्रामक दावा पकड़ा है। टाइम पत्रिका की एक तस्वीर भी मिली जो 1933 की है। फैक्ट चेकर की मेज पर आप देखिए कितनी फाइलें रखी हैं। अब यह काम कंप्यूटर से एक सेकंड में हो जाता है। 1938 में टाइम मैगजीन ने विज्ञापन दिया था कि हमने फैक्ट चेकर की संख्या 10 से बढ़ाकर 23 कर दी है। नैन्सी फोर्ड को पहला फैक्ट चेकर बताया गया है और इनके बारे में लिखा गया है कि ये न्यूयॉर्क पब्लिक लाइब्रेरी जाया करती थी तथ्यों का पता लगाने के लिए। 1933 से कॉलेज से पास करने वाली ज्यादातर लड़कियां फैक्ट चेक का काम करने लगी। माना जाता था कि वे इस काम को काफी बारीकी और ध्यान से करती हैं। आगे चलकर पुरुष भी इस काम में शामिल हो गए। जर्मनी की एक पत्रिका है डेयर स्पीगल, उसका दावा था कि उसके पास फैक्ट चेकर की सबसे बड़ी टीम है, मगर उसी पत्रिका के एक रिपोर्टर ने सबको चकमा दिया, ऐसी ऐसी कहानियां बनाई और प्रकाशित किया कि उसके फैक्ट चेकर भी नहीं पकड़ सके। 2018 में इस घटना पर न्यूयॉर्कर ने विस्तार से लिखा है। 1930 के दशक से लेकर हम 2024 में आ चुके हैं। आज फैक्ट चेकिंग की आवाज बहुत ज्यादा सुनाई देती है चारों तरफ से, लेकिन इसके बाद भी नेताओं का झूठ बोलना कम नहीं हुआ। झूठ का पकड़ा जाना बढ़ गया है, मगर बोलने में कोई कमी नहीं आई। ड्यूक यूनिवर्सिटी की रिपोर्टर्स लैब की इस वेबसाइट पर दुनिया भर की 442 फैक्ट चेक वेबसाइट और संस्थानों के नाम दिए गए हैं। एक अन्य रिसर्च संस्था है कैंडिड इशू लैब, उसकी वेबसाइट पर 2012 में वॉशिंगटन पोस्ट में फैक्ट चेक कॉलम लिखने वाले माइकल डॉब्स ने अपने एक शोध परक लेख में काफी दिलचस्प जानकारी दी है कि आधुनिक फैक्ट चेकिंग राष्ट्रपति रोनाल्ड रेगन के दौर में शुरू होती है, जब उन्होंने एक बेतुका दावा किया कि गाड़ियों के मुकाबले पेड़ों से चार गुना ज्यादा प्रदूषण फैलता है। ऐसे ऐसे लोग दुनिया में राष्ट्रपति होकर गए हैं। जब 2004 के चुनाव में जॉर्ज बुश और जॉन कैरी के बीच मुकाबला हुआ, तब राजनीतिक ब्लॉगिंग की शुरुआत होती है और इससे मुख्यधारा की मीडिया पर अपने फैक्ट चेकिंग प्रोग्राम को बेहतर करने का दबाव बढ़ने लग जाता है। इंटरनेट के आने के बाद फैक्ट चेकिंग और अधिक लोकतांत्रिक हो जाता है। अखबारों और चैनलों के अलावा अब आम लोग भी फैक्ट चेकिंग करने लग जाते हैं। इस तरह से फैक्ट चेकिंग को मीडिया इकोसिस्टम का अब हिस्सा मान लिया गया है। यह भी देखा गया कि चुनावी सीजन में फैक्ट चेकिंग की मांग काफी बढ़ जाती है। वॉशिंगटन पोस्ट का अपना फैक्ट चेकिंग ब्लॉग ही है। महीने में इसका पेज व्यूज 10 लाख तक हो जाता है। अब तो फैक्ट चेकिंग ने आंदोलन का रूप ही ले लिया है दुनिया भर में। फैक्ट चेकर नए एक्टिविस्ट, मीडिया एक्टिविस्ट बन गए हैं। वॉशिंगटन पोस्ट ने एक लाई ट्रैकर शुरू किया था जिसे 2021 में बंद कर दिया गया। इसके तहत यह गिनकर बताया गया कि donald trump ने राष्ट्रपति रहते हुए कितनी बार झूठ बोला। ट्रंप इतना झूठ बोलते थे कि उनके लिए लाई ट्रैकर बनाया गया। वॉशिंगटन पोस्ट हर दिन उनके झूठ गिना करता था। इसके अनुसार चार साल में ट्रंप ने तीस हजार पांच सौ तिहत्तर झूठ बोले हैं। वॉशिंगटन पोस्ट के डेटाबेस में आप हर झूठ की जांच परख खुद ही कर सकते हैं। टोरंटो स्टार नाम के अखबार ने गिनकर बताया कि ट्रंप ने राष्ट्रपति रहते हुए 2019 तक के साल में हर दिन छह से अधिक झूठ बोले। एक साल में पांच हजार दो सौ छिहत्तर झूठ। इस फैक्ट चेक को भी डैनियल डेल ने तैयार किया, जो अब सीएनएन से जुड़ गए हैं। अब हम आते हैं कमला हैरिस और donald trump की डिबेट पर। दोनों में झूठों का सरदार कौन निकला, इसे लेकर अमेरिका में बहस चल रही है। गिनती की जा रही है कि किसने कितने झूठ बोले और भ्रामक बातें कहीं। जून महीने की डिबेट में ट्रंप ने राष्ट्रपति जो बाइडन की हालत खराब कर दी, इतनी कि बाइडन को मैदान से हटा दिया गया। एसोसिएटेड प्रेस न्यूज एजेंसी ने तब अपनी हेडलाइन में लिखा कि बाइडन ने मुश्किल से ट्रंप का सामना करने की कोशिश की, मगर उनकी उम्मीदवारी को लेकर democrat खेमे में चिंता है। उस समय अमेरिकी मीडिया के बड़े हिस्से की आलोचना इस बात को लेकर हुई कि सबने देखा कि बाइडन की हालत खराब कर दी थी ट्रंप ने, मगर मीडिया ने इस बात को बच बचा कर लिखा, बाइडन के पक्ष में लिखा। सितंबर की हेडलाइन में कमला हैरिस को लेकर अब जश्न सा दिखता है। क्या वाकई ऐसा है? हैरिस ने ट्रंप को पछाड़ दिया। उसी एसोसिएटेड प्रेस ने लिखा है, गर्भपात, अर्थव्यवस्था और लोकतंत्र पर हैरिस ने ट्रंप के खिलाफ बाइडन से बेहतर केस लड़ा है। खैर, मंगलवार को abc channel के मुख्यालय में पहली बार कमला हैरिस और ट्रंप के बीच आमना सामना हुआ। जून के डिबेट के विजेता ट्रंप आज के हेडलाइन में पीछे चले गए हैं। विजेता की जगह कमला हैरिस ने ले ली है। abc channel ने तो डिबेट समाप्त होते ही घोषणा कर दिया कि एबीसी की वेबसाइट पर जाइए, फैक्ट चेक तैयार है। जब भी अमेरिका में डिबेट होता है, पूरी दुनिया अमेरिकी चुनाव की डिबेट को देखती है, जैसे उसके देश का चुनाव हो, पंचायत का चुनाव हो। इधर जहां रहता हूं, पार्षद के चुनाव में लोग वोट डालने नहीं जाते, लेकिन सुबह सुबह उठकर अमेरिका में हो रहे प्रेसिडेंशियल डिबेट को सुनते हैं जागरूक बनने के लिए। इस वजह से भी कि दुनिया के कई देश अमेरिकी विदेश नीति के कारण तबाह हो रहे हैं, तो लोग देखना चाहते होंगे कि उन देशों को लेकर अमेरिका में क्या बहस हो रही है, राष्ट्रपति जो बनने वाला है उसकी क्या नीति है और सोच है। एक तरफ कमला हैरिस और ट्रंप के बीच बहस हो रही थी, दूसरी तरफ एनबीसी, सीएनएन, बीबीसी जैसे मीडिया संस्थानों ने भी अपना अपना फैक्ट चेक्स देना शुरू कर दिया। सीएनएन के डैनियल डेल समेत कई पत्रकार फैक्ट चेक में लग गए। होड़ लगी कि कौन किसका झूठ पहले पकड़ता है। अमेरिकी मीडिया की तैयारी देखकर लगता है कि उन्हें पहले से ही अनुमान था कि आज झूठ की बरसात होने वाली है, तो सच का छाता तान देना है। बल्कि इस पर भी बहस हो रही है कि एबीसी के मॉडरेटर ने फैक्ट चेक कर सही किया या नहीं। ट्रंप ने तो आरोप ही लगा दिया है कि उनका मुकाबला केवल हैरिस से नहीं था, बल्कि दो और लोगों से था। उनके कहने का मतलब है डिबेट एक तरफा हो गया, क्योंकि उनके सामने हैरिस के साथ साथ एबीसी के मॉडरेटर डेविड मूर और लिनसी डेविस ने ट्रंप का फैक्ट चेक कर डाला। इस तरह से ट्रंप का मुकाबला तीन लोगों से हुआ, ये ट्रंप के आरोप हैं। क्या मॉडरेटर को फैक्ट चेक करना चाहिए था? बिल्कुल करना चाहिए था। आपके सामने कोई गलत बयानी करे तो डिबेट में टोका ही जाना चाहिए। वॉशिंगटन पोस्ट ने लिखा है कि लाइव फैक्ट चेक ने एबीसी के मॉडरेटर्स को औरों से अलग कर दिया। प्रथा के अनुसार मॉडरेटर डिबेट से बाहर रहते हैं, तटस्थ रहते हैं। वॉशिंगटन पोस्ट ने एबीसी की एंकर लिनसी डेविड की तारीफ की है कि उन्होंने लाइव फैक्ट चेक कर डिबेट का स्तर ऊंचा कर दिया। लिनसी ने ट्रंप को रोका कि पैदा होने के बाद किसी शिशु को मारना अमेरिका के किसी भी राज्य में मान्य नहीं है। जिस तरह से अमेरिका की राजनीति झूठ में घुलती जा रही है, डिबेट के संचालक को अंपायर की तरफ फैसला देना पड़ेगा कि किसने सबसे ज्यादा झूठ बोला और कब बोला। donald trump ने कहा, अगर उनके कार्यकाल में अमेरिकी फौज अफगानिस्तान से निकली होती तो अपने पीछे पचासी अरब डॉलर के नए-नए सैनिक उपकरण छोड़कर नहीं आती। इस पर एबीसी ने फैक्ट चेक कर डाला और लिखा कि अमेरिका ने 2001 से अफगान सुरक्षा बलों को प्रशिक्षित करने, सैन्य उपकरणों से लैस करने में तिरासी अरब डॉलर खर्च किए हैं। तिरासी अरब डॉलर में से केवल 18 अरब डॉलर सैन्य उपकरणों पर खर्च हुआ और वह भी 20 सालों के दौरान। अनुमान है कि इसमें से 7 अरब डॉलर का सामान वहां छूटा होगा। पूर्व राष्ट्रपति donald trump ने तिरासी अरब डॉलर की बात कहां से कह दी? यह झूठ भी है और पूरी तरह से भ्रामक भी। ट्रंप ने कह दिया उनके कार्यकाल में अर्थव्यवस्था ने ऐतिहासिक प्रगति की। एसोसिएटेड प्रेस ने तुरंत ही लिख दिया कि बढ़ा चढ़ा कर दावा कर रहे हैं, ट्रंप से ज्यादा तो रेगन और क्लिंटन के समय अर्थव्यवस्था ने तरक्की की। अपराध के आंकड़ों को लेकर भी ट्रंप का झूठ पकड़ा गया जब उन्होंने आरोप लगाया कि बाइडेन के समय अपराध के आंकड़े आसमान छूने लगे। इस पर अलग-अलग संस्थानों ने बता दिया कि एफबीआई के आंकड़े कहते हैं कि हिंसक वारदातों में कमी आई है। कोविड के दौरान इनकी संख्या में 30% का उछाल आया, लेकिन 2023 के आखिरी तीन महीनों में 6% कम भी हुआ। हत्या के मामलों में 13% की कमी आई। ट्रंप ने कहा कि बाइडेन के समय मुद्रास्फीति, इन्फ्लेशन काफी बढ़ गई। अमेरिका के इतिहास में शायद कभी इतनी अधिक महंगाई नहीं रही। जबकि तथ्य यह है कि बाइडेन के कार्यकाल की शुरुआत में मुद्रास्फीति जरूर बढ़कर 9.1% तक गई, लेकिन अब यह घटने लगी है और 2.9% पर आ गई है। abc channel ने लिखा है कि वैसे भी 9.1% की महंगाई दर ऐतिहासिक नहीं है, क्योंकि 1980 में इससे भी अधिक 14% पर महंगाई पहुंच गई थी। भारत में तो कुछ भी बोल दिया जाता है कि भारत विश्व गुरु बन गया है। विश्व कक्षा का पता नहीं, मगर विश्व गुरु आ गया है। गोदी मीडिया का एंकर दर्जनों बार प्रधानमंत्री मोदी का इंटरव्यू करता है, मगर कभी उनके सामने फैक्ट चेक नहीं करता, ना ही काउंटर सवाल ढंग से कर पाता है। जैसे ट्रंप ने कहा कि ओहायो के स्प्रिंगफील्ड में जो दूसरे देशों से आए अवैध माइग्रेंट हैं, वो लोगों के पालतू जानवरों को मारकर खा जाते हैं। ये बयान है और ये स्तर है। कुत्ते खा रहे हैं, बिल्लियां खा रहे हैं, ये सब ट्रंप ने आरोप लगाए। उनका इस तरह का बयान हिंसा तक भड़का सकता है। पता चलता है कि दूसरे देशों से अलग-अलग कारणों से आने वाले लोगों के प्रति उनके मन में कितनी घृणा है। जबकि इस झूठ का पर्दाफाश पहले किया जा चुका था, मगर ट्रंप ने डिबेट में फिर से दोहराया। आदत जाती तो नहीं। ओहायो के स्प्रिंगफील्ड पुलिस के प्रवक्ता ने इन बातों का खंडन किया है और कहा है कि कुत्ते बिल्ली खाने के कोई सबूत नहीं।
अवैध प्रवासियों को लेकर ट्रंप जो नंबर बताते हैं उसे भी चुनौती दी जा रही है। जैसे ही ट्रंप ने अपने भाषण में नंबर बताया, उसका फैक्ट चेक किया जाने लगा। ठीक इसी तरह भारत में असम की राजनीति में दशकों तक घुसपैठियों का, बाहरी लोगों का भूत खड़ा किया गया, लेकिन जब एनआरसी हुई तो उसे कराने के लिए सैकड़ों करोड़ रुपए फूंक दिए गए और दहशत में कई लोगों की मौत हो गई। बाद में जो नंबर आया उतना नहीं था जितना दावा किया जा रहा था। इन दिनों असम के मुख्यमंत्री हेमंता बिस्वा शर्मा झारखंड में हैं और वहां घुसपैठियों का भूत खड़ा कर रहे हैं, जबकि उन्हें पता है कि झारखंड की सीमा बांग्लादेश से नहीं लगती, असम की सीमा लगती है, उसकी सुरक्षा की जिम्मेदारी केंद्र सरकार की है। झारखंड सरकार ने चुनाव आयोग से शर्मा के इन भाषणों पर रोक लगाने की मांग की है। भारत में भी फैक्ट चेक किया जाता है। ऑल्ट न्यूज का नाम आपने सुना है, बूम लाइव का नाम आपने सुना है और भी दूसरी संस्थाएं हैं, लेकिन अमेरिका के स्तर पर फैक्ट चेकिंग भारत में नहीं की जाती है। मूल रूप से मुख्य धारा की मीडिया ने इस काम को ऑल्ट न्यूज के हवाले कर दिया है क्योंकि इसमें जोखिम है। होता यह है कि कहीं भी खान पान से लेकर आबादी का भूत खड़ा कर दिया जाता है, क्लासरूम में बिरयानी का भूत खड़ा कर दिया जाता है। वैसे ट्रंप जिन घुसपैठियों की बात कर रहे हैं उनमें बड़ी संख्या में भारतीय भी हैं जो अवैध रूप से अमेरिका की सीमा में घुसने का प्रयास करते हैं। अमेरिका की सीमा में किसी तरह घुसने के बाद शरण आप मांग सकते हैं और वह देश देता भी है। इसकी एक कानूनी प्रक्रिया है जो लंबी चलती है। एबीसी के एंकर ने पूछ दिया कि आप लाखों माइग्रेंट्स को कैसे वापस भेजेंगे, जरा बताइए, माइग्रेंट्स को कैसे वापस भेजेंगे? तो इस सवाल का सीधा और ठोस जवाब ट्रंप नहीं दे पाए। माइग्रेशन और घुसपैठियों के नाम से ट्रंप लगातार अमेरिका के भीतर एक दुश्मन खड़ा करते जा रहे हैं। इतिहास में यह जाना हुआ तथ्य है, समुदाय के नाम पर भूत खड़ा करने की राजनीति से ही फांसीवाद की शुरुआत होती है। ट्रंप कह रहे हैं कि हर महीने लाखों लोग आए जा रहे हैं और अवैध प्रवासियों से वोट डलवाया जाना है। तथ्यों की जांच में पाया गया कि हाल के दिनों में ट्रंप और republican पार्टी के कई नेताओं ने इस तरह के आधारहीन दावे किए हैं। इसका कोई भी प्रमाण नहीं है कि अमेरिका में जो नागरिक नहीं है वो वोट कर रहा है। जो नागरिक नहीं है वो अगर वोट करता है तो उसे जेल की सजा हो सकती है। ट्रंप के कार्यकाल में अरबों डॉलर खर्च कर मैक्सिको की सीमा पर दीवार बनाई गई, तब भी अमेरिकी सीमा का बड़ा हिस्सा खुला हुआ है और लोगों का आना कम नहीं हुआ। सवाल है कि क्या उतनी संख्या में शरणार्थी आ रहे हैं जितना दावा ट्रंप कर रहे हैं? वो शुरुआत इस बात से करते हैं कि हर महीने लाखों लोग चले आ रहे हैं, 21 मिलियन से भी ज्यादा लोग अमेरिका आ रहे हैं। यह संख्या न्यूयॉर्क से भी ज्यादा है। ये लोग अपराधी हैं और ये अमेरिका की अर्थव्यवस्था के लिए हानिकारक हैं। इस पर भी abc channel ने फैक्ट चेक किया है कि जुलाई महीने में मैक्सिको से आने वाले छप्पन हजार चार 408 लोग गिरफ्तार किए गए हैं। ये लोग अवैध रूप से अमेरिका में घुस रहे थे। यह बॉर्डर पेट्रोल का आधिकारिक आंकड़ा है। जब से बाइडेन ने कार्यभार संभाला है, बॉर्डर पेट्रोल ने इकहत्तर लाख लोगों को गिरफ्तार किया है। इनमें से कई लोग ऐसे भी हैं जो बार-बार सीमा के इस पार आ जाते हैं। इसलिए हो सकता है कि अमेरिका आने वाले माइग्रेंट की वास्तविक संख्या इससे भी कम हो। फैक्ट चेकर का कहना है कि अमेरिका में घुसपैठिए आ तो रहे हैं, मगर संख्या उतनी नहीं है। इनमें से बड़ी संख्या में लोग कानूनी तरीके से भी आए हैं। यह भी साबित नहीं हुआ कि इनमें से ज्यादातर अपराधी हैं। एफबीआई इसके लिए अलग से डेटा जमा नहीं करती है, ना ही इसका कोई प्रमाण है। कई रिपोर्ट में यह देखा गया है कि माइग्रेशन का अपराध से कोई संबंध नहीं है। 6 जनवरी 2020 को वॉशिंगटन के कैपिटल हिल पर जो हमला हुआ, उसे लेकर भी ट्रंप का एक और झूठ पकड़ा गया। ट्रंप ने कह दिया वे स्पीकर नैन्सी पेलोसी के पास गए और 10,000 नेशनल गार्ड तैनात करने का प्रस्ताव दिया, मगर स्पीकर नैन्सी ने मना कर दिया। तथ्य यह है कि नेशनल गार्ड की तैनाती उस समय स्पीकर रही नैन्सी पेलोसी के अधीन नहीं है। हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव का स्पीकर उसे निर्देश नहीं दे सकता। नेशनल गार्ड की तैनाती का फैसला कैपिटल पुलिस बोर्ड करता है और जब ट्रंप समर्थकों ने कैपिटल हिल पर हमला किया तब नैन्सी ने नेशनल गार्ड से लेकर सेना की मदद मांगी। इसका कोई भी प्रमाण नहीं है कि नैन्सी ने नेशनल गार्ड की तैनाती के खिलाफ आदेश दिया था। फैक्ट चेकर की साइट से यही पता चलता है कि सबसे ज्यादा झूठ ट्रंप ने बोले। उन्होंने यहां तक कह दिया कि रूस के राष्ट्रपति पुतिन ने कमला हैरिस का अनुमोदन किया है, जबकि पुतिन ने मजाक में यह बात कही कि उम्मीद है कमला ही जीतेंगी। मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में कितनी नौकरियां पैदा हुई ट्रंप के समय और बाइडेन के समय, इसे लेकर भी दावे किए गए। पेंसिल्वेनिया में पत्थरों को काटकर गैस और तेल निकालने के मुद्दे पर भी बहस हुई। ट्रंप ने कह दिया हैरिस इसे बैन करेंगी। एबीसी ने लिखा है कि यहां संदर्भ की आवश्यकता है। हैरिस ने ऐसा कहा है, मगर अब वे प्रतिबंध के पक्ष में नहीं हैं। यह पर्यावरण से जुड़ा मुद्दा है कि आप तेल और गैस के लिए चट्टानों को किस हद तक काट सकते हैं, लेकिन इसके खिलाफ तर्क दिया जाता है कि तेल और गैस के आयात पर निर्भरता कम करनी है तो ऐसा जरूरी है। abc channel ने लिखा है कि ट्रंप ने यहां पर गलत बयानी की क्योंकि वे जानते हैं कि जब तक अमेरिकी कांग्रेस से बैन का प्रस्ताव पास नहीं होगा, राष्ट्रपति बनने के बाद कमला हैरिस अपने मन से ऐसा नहीं कर सकती हैं। हम माफी चाहते हैं कि ट्रंप के बोले हुए सारे झूठ को कवर नहीं कर पाएंगे। वैसे भी उनका झूठ अमेरिका के लिए है, वहां के लोग अपना समझ लेंगे, मगर थोड़ा बहुत इसलिए बताया कि ट्रंप के झूठ में एक समुदाय को लेकर जो नफरत है उसकी नकल यहां भी होती है या वैसा ही ठीक-ठीक यहां भी होता है। आपको पता चलना चाहिए कि दुनिया के देशों में जब इस तरह की नफरत फैलाई जाती है तब वहां के समाज का एक हिस्सा मीडिया कैसे रिएक्ट करता है।
अब देखिए, डिबेट होते ही भारत में कुछ नेता लिखने लग गए, काश यहां भी ऐसा डिबेट होता। दिल्ली में बीजेपी की मुख्यमंत्री उम्मीदवार थी किरण बेदी, तब भी अमेरिका में डिबेट होता था। बाद में पौंडीचेरी की उपराज्यपाल बनाई गई। डिबेट के बाद उन्होंने लिखा कि भारत में इसकी शुरुआत होनी चाहिए। इसके फायदे बताने लगी ट्विटर पर और कह रही हैं हरियाणा और जम्मू कश्मीर से शुरू हो जाए। लेकिन लोकसभा चुनाव के समय राहुल गांधी और जयराम रमेश कई दिनों तक प्रधानमंत्री मोदी को पत्र लिखते रहे कि डिबेट के लिए आ जाइए। तब भी तो सबको पता था कि अमेरिका में ऐसा ही डिबेट होता है। उस समय किरण बेदी को क्यों नहीं याद आया कि इस तरह की डिबेट भारत में हो? हरियाणा और जम्मू कश्मीर के बहाने क्यों? सीधे सीधे लिख सकती हैं मोदी और राहुल के बीच डिबेट होनी चाहिए। क्या कमला हैरिस ने सभी तथ्य सही सही रखे? ऐसा भी नहीं है। एबीसी ने केवल सच और झूठ नहीं पकड़ा, बल्कि इसकी भी जांच की है और सवाल पूछा है कि दोनों वक्ताओं की बातों का संदर्भ क्या है। जैसे हैरिस ने कह दिया ट्रंप 20% टैक्स करने जा रहे हैं, तो एबीसी ने पूछा हैरिस का दावा ठीक तो है मगर संदर्भ की आवश्यकता है। ट्रंप ने आयात की गई सभी वस्तुओं पर 10 से 20% तक टैक्स लगाने और चीन से आयात पर 60% टैक्स लगाने की बात कही है। हैरिस ने इसे ट्रंप सेल्स टैक्स की संज्ञा दी है, जबकि ट्रंप ने इस नाम से कोई टैक्स लगाने का प्रस्ताव नहीं रखा। स्वतंत्र अर्थशास्त्रियों ने कहा है कि इस तरह की टैक्स प्रणाली निश्चित रूप से अमेरिकी उपभोक्ताओं के लिए दाम बढ़ा देगी, लेकिन ट्रंप ने अमेरिकी परिवारों पर टैक्स बढ़ाने की कोई बात नहीं कही, बल्कि ट्रंप ने सोशल सिक्योरिटी लाभ वाली स्कीम को टैक्स से बाहर रखने की बात की है और 2017 में दी गई निजी टैक्स में कटौती के विस्तार की बात की है। एक और मसला था प्रोजेक्ट 2025 का। कमला हैरिस ने कहा ट्रंप इसे लागू करेंगे, लेकिन एबीसी ने फैक्ट चेक में पाया वे इस प्रोजेक्ट के बारे में नहीं जानते हैं। यह प्लान उनके पूर्व सहयोगियों ने तैयार किया, लेकिन ट्रंप ने कभी नहीं कहा इसे लागू करेंगे। अमेरिकी चुनाव में ओपिनियन पोल की बहुत बड़ी भूमिका है। कई ओपिनियन पोल की बहुत विश्वसनीयता होती है। डिबेट से पहले ही सवाल होने लगे कि क्या हैरिस ट्रंप से बढ़त को और आगे ले जा पाएंगी। ट्रंप से उनकी बढ़त बहुत मामूली है। कई राज्यों में ट्रंप हैरिस से आगे हैं, उनकी पकड़ कमजोर नहीं हुई है। लेकिन आज डिबेट के बाद मशहूर सिंगर टेलर स्विफ्ट ने हैरिस को सपोर्ट कर दिया। इंस्टाग्राम पर स्विफ्ट को दुनिया भर में 28 करोड़ से ज्यादा लोग फॉलो करते हैं। टेलर स्विफ्ट ने बेंजामिन बटन नाम की चर्चित बिल्ली के साथ अपनी तस्वीर पोस्ट की, लिखा चाइल्डलेस कैट लेडी। असल में मामला यह है कि ट्रंप के साथ उपराष्ट्रपति पद के उम्मीदवार जेडी वेंस ने कमला हैरिस को चाइल्डलेस कैट लेडी कह दिया। किसी स्त्री को निसंतान बोलना कितना अपमानजनक है। पढ़े लिखे अमरीकी नेताओं के दिमाग से गोबर गया नहीं, बल्कि गोबर लगता है दोनों ही देशों में सेम है। टेलर के समर्थन से हंगामा मच गया। स्विफ्ट ने लिखा है कि वे आने वाले राष्ट्रपति चुनावों में कमला हैरिस और टिम वॉल्स को वोट करने वाली हैं। पोस्ट में स्विफ्ट ने यह भी बताया कि कैसे donald trump ने उनका झूठा एआई वर्जन बनाकर पोस्ट किया कि टेलर ने ट्रंप का समर्थन किया है। वे लिखती हैं कि गलत जानकारी से लड़ने का सबसे सरल तरीका है कि उसके सामने सच को रखा जाए। अफगानिस्तान से लेकर gaza तक पर दोनों नेताओं को सुनकर कुछ भी साफ नहीं हुआ। दोनों ने जवाब देने के लिए जवाब तो दे दिए, मगर उनके इन जवाबों पर कम ही बहस हो रही है। डिबेट की कई खूबियां हो सकती हैं, लेकिन जैसे ही बहस इसराइल और gaza को लेकर होती है, यूक्रेन और रूस को लेकर होती है, औपचारिकता निभा दी जाती है। इसलिए यह भ्रम भी ठीक नहीं कि डिबेट से नेताओं में और राजनीति में जवाबदेही आती ही है। मुद्दों से पता चलता है कि राजनीति कहीं पर अटक गई है, उसकी बेड़ियां किसी और के पास हैं। नेता बहुत हद तक आजाद नजर नहीं आते। नेताओं के विचार ऐसे लगते हैं जैसे कोई आपके फ्लैट में नलके का लीकेज ठीक करने का दावा कर रहा हो या कोई बिजली की तार बदलने का। दुनिया इस वक्त युद्ध का क्रूर नजारा देख रही है। लोकतांत्रिक सरकारें युद्ध रोकने में नाकाम रही हैं और हम और आप हैं कि डिबेट में ही लोकतंत्र का सारा सिनेमा देखने का मजा लेना चाहते हैं। नमस्कार, मैं रवीश कुमार।